देश के सरकारी और निजी बैंकों ने अरबों रुपए के कर्ज को write off कर दिया है। आज Kharcha Pani में इसी पर बात करेंगे कि बैंकों ने कितने lakh crores रुपए का कर्ज बट्टे खाते में डाल दिया है और रिकवरी कितनी की है। आसान भाषा में जानेंगे कि write off और NPA क्या होता है और बैंक की फाइनेंशियल हेल्थ से इसका लेना देना क्या है। पिछले पांच सालों में बैंकों ने 10 lakh crores रुपए से ज्यादा का लोन write off यानी बट्टे खाते में डाला है। पांच सालों में देश भर के सभी बैंक्स सिर्फ तेरह फीसदी ही अपने डूबे कर्ज की वसूली कर पाए हैं। समाचार पत्र The Indian Express की एक RTI के जवाब में Reserve Bank of India ने यह जानकारी मुहैया कराई है। RBI ने बताया कि बैंकों ने बड़े पैमाने पर अपना डूबा कर्ज बट्टे खाते में डाला है और अपने NPA का बोझ कम किया है। पांच सालों में सभी बैंकों ने कुल मिलाकर दस लाख नौ हजार पांच सौ दस करोड़ रुपए बट्टे खाते में डाले हैं। वहीं रिजर्व बैंक ने इंडियन एक्सप्रेस को बताया कि बैंक पिछले पांच सालों में बट्टे खाते में डाले गए कर्ज से केवल एक लाख बत्तीस हजार छत्तीस करोड़ रुपए ही वसूल पाए। अब आपको बता दें कि write off और NPA क्या होता है। दरअसल जब बैंकों को अपने कर्ज की रिकवरी की उम्मीद नहीं रहती तो बैंक इस तरह के कर्जों को बट्टे खाते में डाल देते हैं। मतलब एक तरह से बैंक अपने ऐसे कर्जों को लगभग डूबा मान लेते हैं। रिजर्व बैंक के नियम के अनुसार पहले ऐसे लोन को non-performing asset यानी NPA माना जाता है। फिर इसके बाद भी जब उनकी वसूली नहीं हो पाती और loan recovery की संभावना बेहद कम रहती है तो इस NPA को बट्टे खाते में डाल दिया जाता है। बट्टे खाते में इसलिए डाला जाता है ताकि बैंक के बही खाते में इस कर्ज का उल्लेख ना हो। वहीं रिजर्व बैंक के नियमों के मुताबिक अगर किसी बैंक लोन को किश्त नब्बे दिनों तक यानी करीब तीन महीने तक नहीं चुकाई जाती तो उस लोन को NPA घोषित कर दिया जाता है, क्योंकि Bank NPA को फंसा हुआ कर्ज मान लेते हैं। NPA बढ़ना किसी बैंक की फाइनेंशियल हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता। RBI ने इंडियन एक्सप्रेस को दी जानकारी में बताया कि मार्च 2022 तक banking sector के कुल NPA में सात लाख उनतीस हजार तीन सौ अठासी करोड़ रुपए या पांच दशमलव नौ फीसदी की गिरावट दर्ज की, जबकि वित्त वर्ष 2017-18 में कुल NPA ग्यारह दशमलव दो फीसदी था। इंडियन एक्सप्रेस की RTI के जवाब में Reserve Bank of India ने कहा कि पिछले 10 सालों में सभी बैंकों के कुल तेरह लाख बाईस हजार तीन सौ नौ करोड़ रुपए के लोन write off किए गए हैं। इस बारे में हमने वरिष्ठ अर्थशास्त्री प्रोफेसर अरुण कुमार से बात की, आइए उन्हें सुनते हैं।
अब ये सवाल उठता है कि NPAs होते क्यों हैं, तो इसके पीछे दो तीन कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि हमारे यहाँ क्रोनी कैपिटलिज्म है, तो जिनके जब पॉलिटिकल पहुंच होती है वो फिर प्रेशर डालते हैं कि चेयरमैन पे, मैनेजिंग डायरेक्टर पे, और वहाँ से वो लोन ले लेते हैं, जिसमें जिसको ड्यू डिलिजेंस बोलते हैं कि मतलब आपने ठोक बजा के देख लिया कि भाई ये पे करेगा या नहीं करेगा, है ना, बिना उसके आप जो दे देते हैं लोन। और वो इसलिए होता है क्योंकि पॉलिटिकल प्रेशर होता है उसके लिए। और जो चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर वगैरह होते हैं वो फिर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में जो बैंकिंग डिवीजन है वहाँ से अपॉइंट होते हैं, तो उसमें पॉलिटिकल जो दखल होता है।
तो इसलिए ये एक तो वजह होती है कि आपने बिना ड्यू डिलिजेंस किए लोन दे दिया, तो जिसको लोन मिला उसको ये भी लगता है कि अब तो मेरा पॉलिटिकल प्रेशर से हुआ है तो कोई ज़रूरत भी नहीं है कि मैं वापस करूँ। तो वो एक तो अगर उसकी हालत ख़राब है तो वापस नहीं करता, और अगर हालत नहीं भी ख़राब है तो भी वो वापस नहीं करता कि वो चलता रहेगा। ऐसा है कि जब वो बैंक को लगता है कि वो पैसा वापस नहीं आएगा, तो जैसे कहा कि वो तो आपके एसेट साइड पे है कि आपने इतना लोन किसी को दिया तो इतना आपके पास एसेट है। अब वो एसेट बचा ही नहीं आपका, क्योंकि वो आपको लगता है कि वो पैसा वापस आएगा ही नहीं। तो जब पैसा वापस आएगा ही तो write-off करने से वो फिर एसेट से हट के वो फिर आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लॉस में आ जाता है कि इतना आपका लॉस हो गया, आपका पैसा डूब गया। तो write-off करने का मतलब है कि पैसा डूब गया।
बैंकों ने पिछले कुछ सालों में कई छोटे बड़े लोन को बट्टे खातों में डाल दिया है। हालांकि बैंकों की तरफ से कभी भी लोन लेने वालों का व्यक्तिगत विवरण नहीं दिया गया। write-off के कारण पिछले पांच सालों में सरकारी bank State Bank of India के NPA में दो लाख चार हजार चार सौ छियासी करोड़ रुपए की कमी आई है। वहीं पंजाब नेशनल बैंक के NPA में सड़सठ हजार दो सौ चौदह करोड़ रुपए और write-off वाले फॉर्मूले से Bank of Baroda के NPA में छियासठ हजार सात सौ ग्यारह करोड़ रुपए की गिरावट आई है। इसके अलावा write-off के चलते प्राइवेट बैंक ICICI Bank का NPA पचास हजार पांच सौ चौदह करोड़ रुपए कम हुआ है। बैंकिंग सूत्रों के मुताबिक write-off करने को लेकर RBI के नियम बेहद उदार हैं। इसमें केंद्रीय बैंक ने सिर्फ आधार तय किया हुआ है और तकनीकी तौर पर किस खाते की कितनी राशि को बट्टे खाते में डालना है, इसका अंतिम फैसला बैंक बोर्ड ही करता है। अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग व्यवस्था में यह सर्वमान्य नियम है। बकाया राशि को write-off करने का मतलब यह नहीं हुआ कि उस खाता धारक से कर्ज वसूली नहीं होगी। इसका सबसे बड़ा उदाहरण Nirav modi है, जिस पर बकाये की पूरी रकम बट्टे खाते में डाली जा चुकी है, लेकिन वसूली के लिए बैंकों की तरफ से अब भी लगातार कोशिश चल रही है। आपको बता दें कि हाल ही में वित्त मंत्री Nirmala Sitaraman ने सरकारी बैंकों के अच्छे प्रदर्शन का हवाला देते हुए बताया था कि बैंकों के non-performing assets में कमी देखी जा रही है, जो बैंकों की सेहत सुधरने का संकेत है। इस बारे में भी हमने एक्सपर्ट से बात की, आइए उन्हें सुनते हैं।
write-off का मतलब है कि आपका जो कर्ज है वो अब आपको वापस नहीं आने वाला है, ये, ये बैंक को लग रहा है, तो वो माफ तो कर ही नहीं सकते। वो तो सिर्फ ये है कि अब मतलब जब हालत बिगड़ गई है तो अब क्या करेंगे, तो इसलिए फिर वो ये मान लेते हैं कि अब तो ये नुकसान ही हो गया है। तो नुकसान मतलब write-off करने का मतलब नुकसान हो गया है ना, उसका मतलब ये नहीं, पर इसका मतलब ये भी नहीं कि अगर मतलब वो जैसे Nirav modi इंडिया आ जाता है या माल्या आ जाता है तो उसके खिलाफ केस चलेगा और फिर भी अगर कुछ पैसा मिलता है तो मिलेगा। तो जैसे कि आपने शुरू में कहा कि दस lakh crores रुपए में से सिर्फ एक सवा lakh crores रुपए ही है जो रिकवर हो पाया है बाद में जाके, और दस lakh करोड़ फिर write-off हो गया है।
तो यानी कि कोशिश जारी रहेगी पर लेकिन उम्मीद नहीं है। और खासकर क्योंकि write off होने के बाद वो बिजनेस ही एक तरह से ठप ठप हो जाता है। जब वो NPA हो जाता है तो बिजनेस चल नहीं पाता है, बिजनेस चल नहीं पाता तो फिर उसकी आमदनी नहीं रहती, आमदनी नहीं रहेगी तो रिटर्न भी नहीं हो पाता है। तो बस ये है कि फिर जो आपके कंपनी के एसेट्स हैं उसको आप नीलाम करके जितना पैसा मिल जाए सो मिल जाए, या कंपनी को आपने किसी दूसरे को बेच दिया तो वो औने पौने दाम पे खरीद लेगा तो उतना फिर पैसा आपको मिल जाएगा। तो बस यही रिकवरी होती है। जहाँ किसान है जिसका एक लाख दो लाख रुपए का जो ऋण बाकी रहता है उसको तो आप कुर्की कर देते हैं, उसको परेशानी होती है। और यहाँ पे इतना बड़ा write off हो गया है दस lakh crores रुपए का। दूसरी तरफ ये फ्रीबीज की बात भी होती रहती है कि फ्रीबीज हमने दे दिए, मुफ्त में चीज़ें दे दी। यहाँ पे भी एक तरह से क्रोनी कैपिटलिज्म के चलते हुए आपने लोन वगैरह दिया और कई जो बिजनेसमैन हैं वो चालाकी करते हैं कि वो एक कंपनी से दूसरे कंपनी में पैसा निकाल लेते हैं, तो एक कंपनी को वो बैंकरप्ट डिक्लेयर कर देते हैं जबकि दूसरी कंपनी में वो पैसा चला जाता है, वहां से उसको फायदा उठाते रहते हैं।
ये था आज का Kharcha Pani दोस्तों। ये बुलेटिन आपके लिए लिखा था हमारे साथी Pradeep Yadav ने। आप इस एपिसोड के बारे में अपनी राय यहाँ कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगले एपिसोड तक अपना खूब ख्याल रखें। शुक्रिया।